ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सावन मास का महीना चल रहा है और सावन मास के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष रूप से आराधना की जाती है। सावन मास के महीने में हम जो भी उपाय करते हैं, अपनी इच्छा बोल करके आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। आज मैं आपको एक दीपक और आग के पुष्प का उपाय बताऊंगा। कोई भी मनोकामना है आपकी पूरी नहीं हो पा रही है, प्रत्येक कार्य में रुकावट आ रही है, तो दोस्तों आपके लिए ये उपाय बेहद ही चमत्कारी है। आप ये उपाय करिए, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। सावन मास के महीने में भगवान शिव को बेलपत्र, भांग, धतूरा पुष्प चढ़ाए जाते हैं, लेकिन आग के पुष्प का एक अलग ही महत्व होता है। कहते हैं कि कोई भी इच्छा बोल करके अगर आग का पुष्प शिवलिंग पर चढ़ा दिया जाए तो मनोकामना बहुत जल्दी पूरी हो जाती है। लेकिन चढ़ाना किस प्रकार से है वो मैं आपको बताऊंगा। आग के पुष्प आपको ले लेने हैं और आग के पुष्प का जो गुच्छा तोड़ना है आपको, वो उनसे बोलना कि भाई एक एक करके नहीं, एक ही गुच्छे में ग्यारह पुष्प हों। आपको पूरा गुच्छा तोड़ना है, उसमें ग्यारह पुष्प हों एक ही में जुड़े हुए। और उन सभी पर आपको क्या करना है, बाजार से शहद लाएंगे, शहद लगा देना है हल्का हल्का। उतने ही चावल के दाने और उतने ही काले तिल के दाने और एक गाय के घी का दीपक। अब भगवान शिव के सामने जाएंगे, सबसे पहले भगवान का अभिषेक करना है, चंदन का टीका लगाएं, बेलपत्र चढ़ाएं, फिर भगवान के सामने एक दीपक जला देना है। उस दीपक में आपको दो लौंग डालनी है, थोड़े से तिल डाल देने। फिर आपको भगवान शिव के सामने प्रार्थना करते हुए वो आग के जो पुष्प आप लेके गए हैं वह आपको शिवलिंग पर चढ़ा देने हैं, चावल और काले तिल के साथ में। लेकिन आप ध्यान रखें, पुष्पों पर जिस हिस्से पर आपने शहद लगाया है वो शहद वाला हिस्सा शिवलिंग से टच करना चाहिए। ये उपाय करते समय आप अपनी इच्छा बोलेंगे और फिर सीधा आपको घर आ जाना है। दोस्तों, इतना चमत्कारी उपाय है, आपकी तुरंत मनोकामना पूरी होगी। ये उपाय आप जरूर करके देखें। video को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।